असलाव अलेकुम भाईयों क्या आले कैसे हैं और सब खेरियत से होंगे मैं इस ताइम आप से इस चीज के पर बात करने के लिए आया हूँ कि बहुत से कमेंट रहे हैं कि जेबरा फिंचेज खतम हो गई हैं जेबरा फिंचेज बड़ा लॉस का काम हैं जेबरा फिंचेज के प्रेड गिर गए हैं ठीक है अब दुनिया में जो जेबरा फिंचेज बनाई जाती हैं जिस पर काम हो रहा है यकीन जानी है पाकिसान में वो उसका वन परसंट भी लोगों ने देखा हो नहीं है यह माशालला गुरूप की किपैसिटी बहुत जबरदस्त है अब यह इस ग जेबरा फिंचेज हमने सबसे पहले रखी हैं बाद में हम जावा पे आए हैं बाद में हम लवड पे गए हैं बहुत सारी चीज़े करी हैं लेकिन हमारा जो शौक है ना जेबरा फिंचेज का वो हमारा शौक कभी भी नॉलिज से इंक्रीज होके आगे की तरफ नहीं है मैं तो दोनों बर्ड आप उसकी ब्रीड लेके एक बॉक्स में डालेंगे ना तो आप उसको फरक नहीं कर सकते कि ये किस ने पाला है। उसका रीजन यह है कि बच्चे भी बही आने है, साइज भी बही है। थीके ना इसमें आप ने वर्किंग करके कोई कमाल नहीं दिखा देना ठीक है न जावा के बच्चे जावा प्रिडूस करेंगे लबबड के बच्चे लबबड प्रिडूस करेंगे ठीक है जी इस तरह डव जो है वो डव प्रिडूस करती है जब यह आप देखते हैं कि यह सारी बर्ड्स एक ही जैसी चीज प्रिडूस करती हैं मिसाल के तौर पे पांच पेर आपने लगाए पांच पेर में हर बच्चा चार चार जो आ रहा है वो वही आ रहा है जो महबबब है तो होगा क्या इससे इससे सब के पास माल जाता जमा हो जाएगा और उसका बायर कम हो जाएगा जब बायर कम हो जाएगा तो उसके बाद क्या होगा उसके बाद आपको वो रेट नहीं मिलेगा क्योंकि कम्पिटिशन बढ़ेगा लोग रेट गिरा देंगे ठीके जेबरा फिंचिस में ऐसा क्या है जेबरा फिंचिस में ऐसा क्या है ठीके अब आप मैं की मिसाल में आप को यह देता हूँ कि हमारे जो पैरेंट्स थे उन्होंने पुरानी करोला ली डाट्सन ली ठीके ना अब वो गाड़ी उस दोर में नहीं थी तो जब वो उसमें ट्रैवल करते थे तो वो जाहरी बात है शहाना शहान व शौकत से ट्रैवल करते थे लेकिन अभी कोई उसको अगर यूज में लेता है तो वो यह पुरानी करोला या सेविंटीज की एटीज की उसको पुरानी गाड़ी ही तसवर करेंगे ठीके उसी तरह जेवरा फिंचिस है छोटे साइस के हमने बनाई हमने मोटेशन बनाने की जादा जल्दी करी साइस वरकिंग पर हमने काम नहीं किया ठीक है ना और इस तरह से जो हो हमें नुक्सान हुआ इसका मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ भी ठीक है अब यह पहले वीडियो प अब्सी बनाई मैं करदा है कर दो कर दो तो देखा आपने क्या स्टेंडर वर्ड का क्या साइज है उनके किस हिसाब से वो बर्ड को बना रहे हैं कितनी मेहनत कर रहे हैं और यह आप यह समझ लें के बारा-बारा सो बी-एजडी बहरीनी असमें धरम में रियाल में अगर आप सको करें तो पाकिसानी तीन चार्शाल लाग पांच पांच लाग दर दस लाग के पेर हैं क्या अर्भी बेवकूफ है कि मतलब वह ऐसा पेर की पूरी-पूरे नोंने शेड बनाएं और तीस-तीस सा बारा से एक बढ़ पर काम कर रहे हैं उनके रेट तो नहीं गिरते यह पाकिसान में गिरते हैं पाकिसान में इसलिए क्यों कि हम बनाते ही वह चोटा आइटम है जो लालू खेत में जाके बेग जाए बस परिंदे उग जब कमर्शल नजर से देखो के तो बर कमर्शल तरीक इसे ही आएगा अभी सारे फॉन जावा के पीचे भाग रहे हैं डफ के पीचे पाइट डैमंड डफ डालने आप यह च्छे मेने बाद देखी गा किसका क्या हाल होता है ठीक है जी दूसरी चीज में आपको एक और समझाओं आप यह देखिए कि हमने रखना क्या है ठीक है हमने काम किसपे करना है कोई भी बड़ा ब्रीडर कभी भी नी बन सकता जब तक वो तीन साल तक अंडर ग्राउंड रहके अपनी प्रॉपर वर्किंग ना करे ठीक है हम कलर्स के पीचे भागते हैं कलर पहले बन जाए जब कलर एक दफा बन गया तो वो आप सेम नो यह ब्रीडर जानता है यह एक्सपर्ड जानता है लेकिन जो बेवकूफ हैं वो यह समझते हैं कि जब जो चीज चड़ी भी हो नो उसके पीचे भागो अभी 35 का 40 का डीने ट्रस्टेड फॉन जावा का पेर कितने का चल्ला है बाई 35,000 रुपे का 40,000 रुपे का कोई 45 कर रहा है तो लोग ले लेंगे यहां पर पाकिसान में गुर्बत कहीं नहीं दिखी कि फिर आपको क्योंकि फिर लोगों के पाइसा आ जाएगा ठीके ना लेकिन जो चीज अभी गिरी वी है जैसे अब फर्स करें अगर कहीं से आपको कॉलिटी बर्ट मिल लें हैं कम पैसो चूरा दिया इन चीज़ंद कौन कौन काम कर रहा है इन चेस पर कौन को लेके चला है यह सब आपके सामने है मुझ समय समय कि लहार समय बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ पर काम कर रहें ठीक है अभी मार्केट में एक अफवा आई 20,000 रुपे का चारकुल भिक रहा है ठीक है अब सब लग गया उसके पीछे कमेंड आप चेक करें जेवरा पिड़ गई 20,000 रुपे का चारकुल माशालला अभी मतले ना अभी यह और नीचे आएगा अरे बेवकूफ हो माजरत के साथ बर्ड का स्ट्रक्चर बता है आपको क्या होता है जब आपको बर्ड का स्ट्रक्चर ही नहीं पता आपको यहीं नहीं पता कि इंटरनेशनल लेविल पे बर्ड को किस चीज़ पर पॉइंट्स मिलते हैं तो फिर आ बीज दार पे वाला वह पेर चार कोल का डालो और फिर आप उसका साइज देखो आपको समझ में आ जाएगा कि वह किस स्टेंडर्ड पे यह अभी मैंने वीडियो आपको दिखा ही क्या ही स्टेंडर्ड पे मीट हो रहा है या नहीं हो ठीक है ना दुनिया में बहुत सारी पर काम होता है जावा गोर्डियन स्टार स्पैरोस की जो भी आप देलो इसके दावा आप पिजन की ले लो स्मॉल पिजन की ले लो लेकिन जितना इंसानों ने जेबरा फिंच पर टाइम दिया ना उतना किसी पी निदिया यह वाली जेबरा फिंच नहीं जो लालूखेत म भी करिए ठीक है जी दुबारा से बता रहा हूं स्टेंडर्ड बर्ड इंटरनेशनल स्टेंडर्ड को मीड करने के लिए इंटरनेशनल स्टेंडर्ड पर काम करना पड़ेगा उसके लिए स्टेबिलिटी चाहिए स्टेबिलिटी के लिए पेशन्स चाहिए और पेशन्स हम या तो आप बर्ट से महबबत कर लो या तो कुछ कमर्शल कुछ और काम करो इस से जदा बैटर है कि आप पोल्ट्री के एंडे खरीदें और डेली की बनियाद पर उसको दोने दुकानों पर सप्लाय करें बर्ट के काम में जिसको महबबत नहीं है पर इंदे से वह खुदारा नहीं है